नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं flexi loan और Term loan के बारे में, जैसे कि आपको थंबनेल से पता चली गया है। तो आइए शुरू करते हैं। Flexi loan और Term loan दोनों ही लोन है। यह बात अलग है कि दोनों लोन अलग अलग प्रकार के हैं। दोनों के मिलने का प्रोसेस, पात्रता और अनिवार्य कागजों की मांग एक दूसरे से अलग की जाती है। ठीक है, Flexi Loan में जैसे कि नाम से यह प्रतीत होता है कि यह लोन एक प्रकार का लचीली प्रक्रिया के तहत मिलता है हमें। ठीक है, हालांकि Term loan लेने की प्रक्रिया भी इतनी कठिन नहीं है, लेकिन दोनों लोन लेने की प्रक्रिया जो है अलग अलग है। ठीक है, तो आइए आपको इस वीडियो में Flexi Loan और Term loan के बारे में जानकारी देते हैं और ये स्पष्ट करते हैं कि Flexi Loan और Term loan में कौन सा बेहतर लोन होता है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं Flexi Loan kya hota Hai. Flexi loan भारत में नया शुरू हुआ है। लोन का ये प्रकार उन ग्राहकों के लिए बहुत बेहतरीन साबित होता है जिनका केस में नियमित तौर पर काम होता रहता है। जब कभी पैसा किसी पार्टी के पास फंस जाता है तो उन्हें Flexi Loan के तौर पर कैश मिल जाता है। ठीक है, Flexi Loan को ओवरड्राफ्ट भी कहते हैं। Flexi loan एक वित्तीय सुविधा है जो ग्राहक के बैंक अकाउंट के हिस्ट्री के आधार पर दी जाती है। बैंक अकाउंट हिस्ट्री कहने का अर्थ यह है कि किसी ग्राहक के बैंक अकाउंट में 10 लाख रुपए हैं, उस ग्राहक द्वारा हर महीने अपने अकाउंट से लेन देन होता रहता है, तो वह चाहे तो बैंक से Flexi Loan के लिए आवेदन कर सकता है। ठीक है, बैंक द्वारा उस ग्राहक को एक कैश लिमिट दी जाएगी। उस कैश लिमिट के अनुसार ग्राहक जब चाहे तब अपने बैंक अकाउंट से धन निकाल सकता है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जो ग्राहक है वो अपने बैंक अकाउंट से तभी पैसा निकाल सकता है जब उसके द्वारा उसके बैंक खाते में जो जमा की गई राशि है वो ख़त्म हो जाए। ठीक है, उसके बाद यदि उसे पैसों की आवश्यकता होती है तो ही वो क्या है, Flexi Loan के ज़रिए अपने बैंक अकाउंट से पैसे निकाल सकता है। और ग्राहक को बैंक के द्वारा कैश की लिमिट दी जाती है, उस लिमिट के अनुसार वो जो है पैसा उससे निकाल सकता है। ठीक है, ध्यान देने वाली बात यह भी है कि ग्राहक द्वारा निकाले गए जो पैसे हैं उनके ऊपर जो है बैंक जो है एक ब्याज दर भी वसूलता है। ठीक है, जैसे कि माना किसी ग्राहक को Flexi Loan के तौर पर 10 लाख रुपए की कैश लिमिट प्राप्त हुई, ठीक है, लेकिन ग्राहक अपनी आवश्यकता के अनुसार सिर्फ 5 लाख रुपए ही निकालता है, तो ग्राहक को उसके द्वारा निकाले गए सिर्फ 5 लाख रुपए के ऊपर ही ब्याज दर का भुगतान करना होगा। ठीक है, Flexi Loan को हम सरल भाषा में उधार लेने का एक नया तरीका भी कह सकते हैं। Flexi Loan अधिकतर ग्राहकों के बैंक खातों में पहले से ही मंजूर होता है। इसमें खास बात यह है कि ग्राहक Flexi Loan का भुगतान समय अवधि से पहले भी कर सकता है। इसी के साथ में ग्राहक को यह सुविधा भी मिलती है कि वह चाहे तो Flexi Loan को ईएमआई के रूप में भी भुगतान कर सकता है। ईएमआई के तौर पर भी ग्राहक चाहे तो पहले वर्ष में लोन पर लागू ब्याज दर की रकम ही ईएमआई के तौर पर जमा करे और दूसरे वर्ष से लोन प्लस ब्याज दर की ईएमआई एक साथ जमा करे। ठीक है, यानी कि मान लो हमने जो भी दस लाख रुपए का लोन ले लिया है तो उसके अंदर हम क्या है उसको ईएमआई में डिवाइड करके उसको पैसे को जो है वापस भी कर सकते हैं बैंक को। ठीक है, ये सभी सुविधाएं हमें क्या है Flexi Loan के अंदर मिल जाती हैं। तो आइए बात करते हैं कि Flexi Loan हमें किस किस तौर पर मिलता है। ठीक है, तो उसमें सबसे पहले है कि Flexi Loan सैलरी पर्सनल के लिए पर्सनल लोन के तौर पर मिल जाता है और कारोबारियों को बिजनेस लोन के तौर पर मिल जाता है। ठीक है, तीसरी चीज़ है कि प्रोफेशनल और बड़े उद्योगपतियों को कॉर्पोरेट Flexi Loan के तौर पर प्रदान किया जाता है। ठीक है, अब एक नोट पॉइंट है वो यह है कि Flexi Loan की तमाम सुविधाओं के साथ इस बात का उल्लेख किया जाता है कि Flexi Loan पर Term loan की अपेक्षा अधिक ब्याज दर लागू की जाती है। Flexi Loan के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे हम बात करने वाले हैं Term loan के बारे में। ठीक है, तो आइए समझते हैं। जैसा कि इसके नाम में ही टर्म लगा है, टर्म एक अंग्रेजी भाषा का शब्द है। टर्म का Hindi में अर्थ होता है समय अवधि। इस तरह देखें तो Term loan का मतलब निश्चित समय अवधि के लिए उधार ली गई धनराशि होता है। मतलब एक निश्चित समय के भीतर वापस लौटाने के अनुबंध पर ली गई रकम Term loan कहलाती है। Term loan जो है दो प्रकार से हमें मिलता है, जिसके अंदर सबसे पहले है सिक्योर्ड लोन और दूसरा है अनसिक्योर्ड लोन। ठीक है, अभी जो सिक्योर्ड लोन और अनसिक्योर्ड लोन के ऊपर हमने एक पहले से वीडियो बना रखा है, जिसके अंदर हमने बताया है कि पर्सनल लोन क्या होता है और बिजनेस लोन क्या होता है। जिसके अंदर जो बिजनेस लोन होता है वो दो प्रकार का होता है, सिक्योर्ड लोन और अनसिक्योर्ड लोन। दोनों का मतलब एक ही है, यहाँ पर भी वही मतलब है सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड लोन का, और वहाँ पर भी वही मतलब है। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पे भी दिख रहा होगा। ठीक है, तो आप उसको देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको एक बार फिर से इस वीडियो के अंदर बता देता हूँ कि सिक्योर्ड लोन क्या होता है और अनसिक्योर्ड लोन क्या होता है।
तो अब समझते हैं कि सिक्योर्ड बिजनेस लोन क्या होता है। सिक्योर्ड बिजनेस लोन के अंदर हमें जो हमारी प्रॉपर्टी होती है उनके कागज़ों को गिरवी रखकर क्या है हमें बिजनेस लोन मिलता है। ठीक है, तो सिक्योर्ड लोन एक अंग्रेजी भाषा का शब्द है, इसके नाम से ही हमें पता चल जाता है कि सुरक्षित लोन है। ठीक है, तो इसके अंदर क्या होता है कि जितनी जितना हम लोन ले रहे हैं उसके बराबर हमारे जो जो भी हमारी प्रॉपर्टी है उसको हमें गिरवी रखना पड़ता है। ठीक है, तो उसके अंदर हमें किन किन चीज़ों को गिरवी रखना रख सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि खेत की ज़मीन को हम गिरवी रख सकते हैं, यानी कि जो उसके पेपर हैं उनको हम गिरवी रख सकते हैं, और घर के पेपर्स गिरवी रख सकते हैं, दुकान के पेपर्स गिरवी रख सकते हैं। यहाँ पे ये वर्ड गलत हो गया है, जैसे कि हमारे जो सोना चांदी होता है उनको हम गिरवी रख सकते हैं। ठीक है, और जो फिक्स्ड डिपॉजिट होता है हमारा उसको भी हम गिरवी रखकर ये लोन ले सकते हैं। ठीक है, और आपकी जानकारी के लिए मैं आपको ये भी बता दूं कि गिरवी रखने के बदले मिलने वाला बिजनेस लोन पर ब्याज अलग-अलग लागू होता है। ब्याज दर गिरवी रखी गई संपत्ति पर निर्भर करता है।
सिक्योर्ड बिजनेस लोन की खास बात यह है कि यह बिजनेस लोन बहुत आसानी से मिल जाता है, ठीक है। आप समझते हैं कि अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन क्या होता है। बिना कुछ गिरवी रखे ही हमें बिजनेस लोन मिल जाता है, उसे हम बोलते हैं अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन। जैसा कि इसके नाम से भी हमें स्पष्ट हो जाता है कि अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन से मतलब है कि असुरक्षित बिजनेस लोन। इसके अंदर हमें किसी भी प्रकार की हमारी संपत्ति को गिरवी नहीं रखना पड़ता है, ठीक है। और भारत ने और भारत में ऐसे बहुत से कारोबारी हैं जो अपना खुद का बिजनेस चला रहे हैं, लेकिन उनकी जो पूंजी है वो कम है। कम पूंजी होने के कारण वह अपने बिजनेस को बढ़ा नहीं सकते हैं, उनका बिजनेस का विस्तार नहीं कर सकते हैं। इन कारोबारियों को, इन कारोबारियों के पास इतनी संपत्ति तो नहीं होती है कि वह अपना जो सिक्योर्ड बिजनेस लोन लेकर के अपनी बिजनेस का विस्तार कर सकें। ऐसी स्थिति में कारोबारियों का क्या होगा? इन्हीं कारोबारियों के लिए जो बैंक है हमारे, और जो बैंक के अलावा और भी वित्तीय संस्थाएं होती हैं जैसे कि एनबीएफसी, ये क्या है कि अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन प्रदान करते हैं। तो कारोबारियों को अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन मिल जाता है बिना कुछ गिरवी रखे ही, ठीक है। तो जो हमारा अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन लेते हैं तो वो क्या है, हमारे जो बिजनेस है उसके ऊपर दिया जाता है हमें, ठीक है। अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन की कुछ शर्तें होती हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि बिजनेस का सालाना टर्नओवर और आईटीआर, बिजनेस का प्रूफ कि बिजनेस उसका है या फिर नहीं, ठीक है। और बिजनेस या घर में से किसी एक का मालिकाना हक होने का प्रूफ होना चाहिए उसके पास, ठीक है। तो ये जो अनसिक्योर्ड लोन है, ये जो एमएसएमई के कारोबारी होते हैं, यानी कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योगों के लिए, तो इन लोगों के लिए ये जो है बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जब भी हम किसी भी मशीन का जो टेक्नोलॉजी बढ़ते समय में मशीनें अलग-अलग आती हैं तो हमें क्या है उनको ख़रीदना होता है जल्दी फास्ट काम करने के लिए, तो उसमें क्या है हमें पैसों की आवश्यकता होती है। तो ये जो छोटे उद्यमी हैं वो क्या है, ये अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन लेकर के अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं, ठीक है।
अब लास्ट के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि Flexi Loan और Term loan में से बेहतर कौन सा है, ठीक है। कि इस वीडियो के अंदर हमने आपको बताया कि Flexi Loan और Term loan के महत्वपूर्ण कुछ जानकारी दी हैं। दोनों लोन अपने अपने हिसाब से बेहतर होते हैं। जिनका हर रोज़ धन से लेन देन होता है उनके लिए Flexi Loan बेहतर विकल्प है, ठीक है। जिन लोगों को घर या कार खरीदना होता है उनके लिए सिक्योर Term loan बेहतर विकल्प होता है, क्योंकि उसके अंदर ब्याज दर जो है हमें कम लगता है, ठीक है। वहीं एमएसएमई यानी कि छोटे और मध्यम श्रेणी के जो कारोबारी हैं उनके लिए बिना कुछ गिरवी रखे मिलने वाला बिजनेस लोन जो है वो बेहतर विकल्प होता है। बिना कुछ गिरवी रखे जो अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन होता है वो वो ले सकते हैं, ठीक है।
जैसे कि मैंने आपको बताया है अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन। और यदि आप एमएसएमई के बारे में भी जानना चाहते हैं तो एमएसएमई का वीडियो भी हमने पहले से बना रखा है, तो आप उसको देख सकते हैं। ठीक है, ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम यहीं तक बात करने वाले हैं। तो आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। धन्यवाद।